हाई फ्रेंड आज हम बनाने वाले हैं मोहरम में स्पेसल चोंगे की रेसेपी वैसे तो ये मोहरम में बनाये जाता है लेकिन जब भी आपका मन कुछ मीठा खाने का करे तो आप इसे घर में रखी हुई कुछी समान से बना करके त्यार कर सकते हैं बहुत ही रिलिसियस लगता ह तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमने एक पाव मैदा ले लिया है और इसमें हम एक चुटकी नमक डाल रहे हैं और यहाँ पर दो चमच तेल डाल रहे हैं यह तेल रिफाइन तेल है सरसो का तेल मत डालिएगा रिफाइन तेल या घी डाल सकते हैं तो अ तरीके से अप रोटी का आटा गुदते हैं सेम उसी तरीके से गुद लेना है और यह देखे यह अच्छा सौफ्ट सा हमने गुद लिया है आटा को अब इसे हम ढख करके रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए ताकि आटा सेट हो जाए अची तरीके से अब हम चोंगी के लिए चा इसे घूल जाए और यह देखे शकर हमारा अच्छी तरीके से घूल चुका है अब इसमें हम फ्लेवर के लिए डाल देंगे एक छोटा चमच इलाइची पाउडर और इसे हम मिक्स कर लेंगे चासनी हमें ज्यादा गार ही नहीं चाहिए शकर घूल जाने के बाद 4-5 मिनट के लिए पकाना है और यह चासनी हमारा रेडी है यह देखे आटा भी हमारा शेट हो चुका है अच्छी तरीके से तो इसे हम निकाल लेंगे और थोड़ा सा इसे हम चिकना कर लेंगे और इसका हमें लोई तोड़ लेना है तो इसका हम 6 पेरा बनाएंगे इसका आप 7 भी ब भी बना सकते है अपने हिसाब से इसे बनाईयेगा और यह देखिए इस तरीके से हमें जिस तरीके सोरोटी के लिए हम पेर मड़頭 बनाते principal का शूर्रबत लगा करकर के हम से रोटी जैसे वेलते है वैसे से मोडर पतला इंडरी तरीक हम ने बहुत सारी वीडियो बना रखिये, शर्बत, रोट, खिचरा, तो ये सब भी देख लीजिएगा, और ये देखिये, इसे हमने बेल लिया है, इसका थिकनेस एक शिक्के के जैसा होना चाहिए, एक रुपे, दो रुपे का जैसा शिक्का होता है, वैसा ही, और इसी तरीके से हमने सारे रोटी बेल लिये हैं, और इसके उपर से मैं घी लगा रही हूँ, अच्छी तरीके से पूरा रोटी पर हम घी लगा देंगे, और इसके उपर से हम दूसरा रोटी डालेंगे, फिर से घी लगाएंगे, फिर से तीसरा रोटी डालेंगे, फिर घीर लगाएंगे, फिर चोथा रोटी ड और इसके उपर से भी हमें घी अपलाई करना है और इसे हमें रोल करना है तो इसे हमें अच्छे तरीके से थोड़ा सा टाइट ही से हम रोल करेंगे जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ सेम उसी तरीके से आप पूरा फॉलो कीजिए और आपका भी चोंगे बहुत जबरदस्त बन करके त्यार होगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा और साथ में बेल नोटिफिकेशन और पर किलिक किजिएगा इससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जागी और आप इससे बना लेना है और यह देखिए यह हमने बना लिया है अब इसको हम पूरी के जैसा बेलेंगे पूरी से थोरी सी बड़ी साइज में तो साइज आप अपने हिसाफ से रख सकते हैं यहाँ पर सुखा आटा मत लगाईएगा इसे ऐसे ही बेलेंगे तेल चरा दिया था गरम होने के लिए तो तेल गरम हो चुका है तो इसमें हम चोंगे को फ्राइ करेंगे आप चाहे तो घीमे भी इसे फ्राई कर सकते हैं और जिस तरीके से मैं बता रही है थोड़ा सा हलके हाँ चमस से आप दबाते हुए इस तरीके से इसे फ्राई कीजिए क्रिस्पी फ्राई कीजिएगा ये देखे इसा कलर कितना खुबसुरत आया है धीमा टू मध्धम फिलेम पे यानि मेरियम टू लो फिलेम पे हमने सारे चोंगे को फ्राई किये हैं यह अच्छा क्रिस्पी फ्राई हो चुका है इधर चासनी हमारा हलका गुन-गुना है इसमें हम डूबोएंगे जितना मीठा चाहिए आप उतना दिर तक डूबो सकते हैं पर ज्यादा मीठा मत कीजिएगा ज्यादा दिर मत डूबोएगे पांस से दस सेकेंड के लिए बस इसे डूबोना है और एस्ट्रा जो चासनी है उसे हमें निकाल देना है इस तरीके से और इसके उपर हम डालेंगे सुखा हुआ नारियल जो डेसीकेटेड कोकोनट इजीस से आपको मार्केट में मिल जाएगा नहीं तो ये सुखा हुआ नारियल को खुरच करके भी इसके उपर डाल सकते हैं टेस्ट दोनों का सेम है यहाँ पर हम थोड़ा सा पिस्ता डाल रहे हैं आप काजु बदाम भी डाल सकते हैं थोड़ा सा भूना हुआ खस-खस डाल रहे हैं खसखस को तबा पर थोड़ा दर के लिए भूली जिएगा इसे पॉपी सीट भी कहते है खसखस को और यहां पर एक किसमिस हमने लगा दिया है डेकोरेशन के लिए बहुत ही अच्छा लग रहा है और इसे हम इसी तरीके से एक की उपर साड़े रख करके हमने बना लिए है